आप देख रहे हैं pal pal news और मैं हूं आपके साथ नदीम अकरम। मध्य प्रदेश में बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने निकाय चुनाव में कमाल कर दिया और जब कमाल कर दिया तो किसी को अंदाजा नहीं था कि बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी जो दबे पांव मध्य प्रदेश का रुख कर चुकी है, वहां पर उसे बड़ी कामयाबी मिल जाएगी। और कामयाबी ऐसी नहीं मिलेगी, कामयाबी ऐसी मिल गई कि हर कोई हैरान है कि आखिरकार ये कमाल बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी ने कैसे कर दिया। क्योंकि इस चुनाव में बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी ने कई जो उलटफेर थे उसे तोड़ने का काम किया है, जहां उनके ऊपर ये आरोप लग रहा था कि मुसलमानों की पार्टी बनकर के रह गई है, पर जहां मुसलमानों के साथ-साथ एक हिंदू महिला कैंडिडेट ने अपनी जीत का परचम लहरा दिया और जब जीत का परचम लहरा दिया तो इस मिथक को भी तोड़ दिया कि बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी सिर्फ मुसलमानों की ही पार्टी नहीं है, बल्कि सभी लोगों को साथ में लेकर के चलने वाली पार्टी है। और जब सात सीटों पर चुनाव जीतने का परचम लहराया एआईएमआईएम के उम्मीदवारों ने, तो खलबली मचना तय था। और फिर वही बरसों पुराने आरोप जो बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी के ऊपर लग रहे हैं कि साहब भाजपा को फायदा पहुंचाने के लिए वहां पहुंचे, पर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी मंचों से और तमाम इंटरव्यूज में और मुलाकात के दौरान भी हम लोगों से कह चुके हैं कि मैं चुनाव लड़ रहा हूं अपनी आइडेंटिटी के लिए, एक राजनीतिक पार्टी हूं, चुनाव लड़ सकता हूं, पर अगर उससे किसी को मिर्ची लग रही है तो उसमें हम कुछ नहीं कर सकते। पर जो डंके की चोट पर यह बताने की कोशिश कर रहे हैं कि भाजपा को जिताने का काम निकाय चुनाव में बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी ने किया है, इस निकाय चुनाव के दौरान ओवैसी को लेकर के जो आंकड़े उभरे हैं उन आंकड़ों पर एक बार नजर डाल लेते हैं। मध्य प्रदेश के नगरीय निकाय चुनावों के नतीजे सामने आए। नगर निगमों में भाजपा को नुकसान हुआ और कांग्रेस आपको लाभ, दोनों के दावे प्रतिदावे तेज हो गए हैं। इस शोर के बीच दबे पांव असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने भी मध्य प्रदेश में पार्षदी की सात सीटें जीतकर आम दर्ज करा दी है। भले ही संख्या बड़ी ना हो, पर अगले साल होने वाले विधानसभा चुनावों के मद्देनजर ओवैसी की मौजूदगी महत्वपूर्ण रहने वाली है। ओवैसी और उनकी पार्टी के इतिहास की बात करें तो महाराष्ट्र में भी इसी तरह उन्होंने एंट्री मारी थी। औरंगाबाद में पहले महापालिका की सीटों पर कब्जा किया था और अब हैदराबाद के बाद अगर कहीं उनके पास सांसद है तो वे महाराष्ट्र के औरंगाबाद में ही हैं। ऐसे में उनकी राजनीति को समझने वाले मध्य प्रदेश में उनकी आमद को लंबी लड़ाई बता रहे हैं। यूं तो ओवैसी की पार्टी को पार्षदी की सात सीट मिली है, तीन खरगोन में, दो जबलपुर में और एक एक खंडवा और बुरहानपुर में। इसके साथ ही खंडवा और बुरहानपुर में पार्टी के मेयर कैंडिडेट तीसरे स्थान पर रहे। इन दोनों ही जगहों पर भाजपा की जीत को कहीं ना कहीं एआईएमआईएम ने प्रभावित किया। बुरहानपुर में भले ही भाजपा की माधुरी पटेल ने कांग्रेस की शहनाज बानो को 542 वोट से हराया हो, उनकी जीत का श्रेय त्रिकोणीय मुकाबले को दिया जा रहा है। एआईएमआईएम की शाइस्ता सोहेल हाशमी ने 10,000 से अधिक वोट हासिल किए, जिसने भाजपा की जीत की राह साफ कर दी। बुरहानपुर में एआईएमआईएम ने 14 सीटों पर लड़ा और एक सीट पर जीत हासिल की। पार्टी के रफीक अहमद ने कड़े मुकाबले में निर्दलीय उम्मीदवार शहजाद नूर को वार्ड दो में से एक सौ छप्पन वोटों से हराया। खंडवा में ही एआईएमआईएम के मेयर कैंडिडेट ने भाजपा उम्मीदवार को जीत में मदद की। एआईएमआईएम कैंडिडेट कनीज बी ने 9,601 वोट हासिल किए। छोटे नगर निगम में यह आंकड़ा महत्वपूर्ण हो जाता है। खंडवा में एआईएमआईएम ने 11 सीटों पर चुनाव लड़ा और एक पर जीत हासिल की। पार्टी की शकीरा बिलाल ने वार्ड नंबर 14 में कांग्रेस की नूरजहां बेगम को दो वोट से हराया। इतना ही नहीं, कम से कम सात वार्डों में एआईएमआईएम के कैंडिडेट की मौजूदगी की वजह से हार जीत को प्रभावित किया है। जबलपुर में एआईएमआईएम ने सात सीटों पर चुनाव लड़ा और दो पर जीत हासिल की। पार्टी शमा परवीन ने वार्ड उनचास से कांग्रेस के उम्मीदवार साइमा वसीम को 1527 वोट से हराया। इसी तरह वार्ड इक्यावन में समरीन ने कांग्रेस की शबनम फिरदौस को 209 वोटों से हराया। दो वार्ड में पार्टी दूसरे स्थान पर रही। वार्ड 75 में पार्टी मोहम्मद आरिफ को कांग्रेस के सामने हार का सामना करना पड़ा। उनकी हार 300 से भी कम वोटों की थी। खरगोन में हाल ही में सांप्रदायिक तनाव हुआ था। वहां पार्टी ने बड़ी कामयाबी हासिल करते हुए पार्षदी की तीन सीट हासिल कर ली। एआईएमआईएम की अरुणा बाई ने खरगोन नगर परिषद के वार्ड नंबर दो में जीत हासिल की। उन्होंने भाजपा की सुनीता देवी को 31 वोटों से हराया। अरुणा बाई अनुसूचित जाति से आती हैं और डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर के बारे में ओवैसी के विचारों से प्रभावित होकर ही उन्होंने पार्टी ज्वाइन की थी।
वार्ड 15 से शकील खान और वार्ड 27 से शबनम भी जीती हैं। मध्य प्रदेश कांग्रेस का आरोप है कि ओवैसी ने भाजपा को लाभ पहुंचाने के लिए ही राज्य में नगरीय निकाय चुनाव लड़ा है। कांग्रेस नेताओं का कहना है कि बुरहानपुर और खंडवा में कांग्रेस कैंडिडेट्स हारे तो इसकी बड़ी वजह एआईएमआईएम की मौजूदगी ही थी। बुरहानपुर में तो अगर एआईएमआईएम नहीं होती तो भाजपा कैंडिडेट का जीतना नामुमकिन था। लोग ओवैसी और उनके हथकंडों को समझ गए हैं, वे भाजपा की बी टीम से बढ़कर नहीं हैं। हालांकि भाजपा और उसके नेता इससे इत्तेफाक नहीं रखते। मध्य प्रदेश के गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने इन आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया कि नियमित ब्रीफिंग में मिश्रा ने कहा कि कांग्रेस अनाप शनाप बातें कर रही है, भाजपा की जीत हुई है, वे हमारे कुशल संगठन, बड़े नेताओं की मेहनत और उनकी नीतियों की वजह से हुई है। एआईएमआईएम के मध्य प्रदेश चुनाव रहे सैयद मिनहाजुद्दीन का कहना है कि पार्टी ने अंतिम क्षणों में चुनाव लड़ने का फैसला किया, तैयारियां भी नहीं की थी। इसे देखते हुए हमारा प्रदर्शन बहुत अच्छा रहा। हमारे नेता असदुद्दीन ओवैसी की इंदौर और अन्य जगहों पर सभाओं को अंतिम समय पर रद्द करना पड़ा। इसके बाद भी लोगों ने हम पर भरोसा जताया। पार्टी जल्द ही विधानसभा चुनाव के लिए रणनीति बनाएगी और एक विकल्प के रूप में उभरने की कोशिश करेगी। कांग्रेस के आरोपों पर ओवैसी ने खुद ही सभाओं में जवाब दिया था। उन्होंने कहा था कि कांग्रेस ने राज्य में सरकार बनाई, उसके नेता अपनी ही पार्टी को मैनेज नहीं कर सके, तब भाजपा सत्ता में आ गई। वे अब पार्टी में होने वाली किसी गड़बड़ी के लिए हमें कैसे दोषी ठहरा सकते हैं। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने साफ शब्दों में ये बातें कही। अब कांग्रेस का आरोप है कि बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी ने भारतीय जनता पार्टी की राहें आसान की, पर मध्य प्रदेश में ही कांग्रेस के नेता टूट करके भाजपा के साथ चले गए। जीता जागता उदाहरण मध्य प्रदेश से ज्योतिरादित्य सिंधिया का है, जिन्होंने कांग्रेस को तोड़ करके भाजपा की सरकार मध्य प्रदेश में बनाई। और आरोप प्रत्यारोप का दौर हमेशा से बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की जीत को लेकर के खड़े होते रहे हैं और हर एक आरोपों का जवाब बखूबी बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी देना जानते हैं, जिन्होंने साफ तौर पर यह बता दिया कि हम अपनी आइडेंटिटी के लिए हर जगह चुनाव लड़ रहे हैं और उसी आइडेंटिटी के लिए चुनाव लड़ते रहेंगे। मध्य प्रदेश से ओवैसी को लेकर के जो भी अपडेट सामने आएगी उसे आप लोगों के साथ साझा करता रहूंगा। दीजिए इजाजत, शुक्रिया।